जय श्री राम भक्तों, आज हम आपको एक ऐसी मुद्रा के बारे में बताएंगे, अगर आपने वो मुद्रा लगानी सीख ली तो आपको वो चमत्कार देखने को मिलेंगे जिन चमत्कारों के बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, क्योंकि ये मुद्रा है ही इतनी चमत्कारी। यानी कि आपका जो अंगूठा है और अंगूठे के साथ वाली उंगली है उसको आपको प्रेस करके बैठना है। लेकिन बहुत से मनुष्य गलती क्या करते हैं, ये मुद्रा लगानी नहीं आती है। योग में इस मुद्रा को ज्ञान मुद्रा के नाम से जाना जाता है। इस मुद्रा के इतने चमत्कारी लाभ हैं, शरीर से संबंधित तो है ही हैं। इससे क्या होता है, आपका शरीर स्वस्थ रहता है, आपकी स्मरण शक्ति बढ़ती है, अध्यात्म में आप तेजी से आगे बढ़ते हो और आपको सबसे जो बड़ी बात है, ज्ञान अर्जित अपने आप होता है। यानी कि आपका ज्ञान अपने आप बढ़ने लग जाता है बिना कुछ किए ही। ना आपको नाम जप करना है, ना भजन करना है, ना ध्यान करना है, केवल ज्ञान मुद्रा लगाने से ही आप शीघ्रता से ज्ञान प्राप्त कर लेंगे। हर तरह का ज्ञान, चाहे वो किसी भी तरह का कोई भी ज्ञान हो, आपने अगर ध्यान दिया हो तो जितने भी हमारे ऋषि मुनि संत महात्मा हुए हैं, महापुरुष हुए हैं, सभी इस ज्ञान मुद्रा को लगाए हुए दिखेंगे। गुरु नानक जी को देख लीजिएगा, कबीर जी को देख लीजिएगा, और भी जितने बड़े बड़े संत ऋषि महात्मा हुए हैं, सब इस ज्ञान मुद्रा को लगाए रहते हैं। और ये नहीं है कि आपने पाँच मिनट या दस मिनट लगानी है। देखो, आप शुरुआत करें, आप पाँच मिनट लगा के इसको बैठ जाएं ज्ञान मुद्रा को। दोनों को अंगूठा और उंगली को अच्छे से प्रेस करना। शुरुआत में आपको महसूस होना चाहिए कि हमने दबा रखा है। अगर आप ऐसे खाली करके बैठ जाएंगे तो उससे लाभ नहीं होगा। अच्छे से प्रेस करें, पहले शुरुआत करें, लगातार पाँच मिनट लगाएं। पाँच मिनट में ही आपको कुछ ना कुछ अनुभव होने लगेगा। उसके बाद आप दिन भर सारे कार्य करते रहो। जब भी आप खाली हो, मतलब जैसे आप खाली बैठे हाथों से कुछ नहीं कर रहे, तो आप ये मुद्रा लगा कर बैठ जाओ। तो शुरुआत में तो आपको इसको प्रेस करना पड़ेगा, कुछ दिनों के अभ्यास के बाद आपको ये प्रेस भी नहीं करना पड़ेगा। जैसे ही आप टच करोगे, टच करते ही ये मुद्रा अपना काम करना शुरू कर देगी। इसके इतने इतने ज़बरदस्त लाभ है कि वाणी से उनको बता नहीं जा सकता। जो भी इसको लगाना सीख लेगा उसका जीवन बदल जाएगा, उसको आध्यात्मिक, मानसिक, शारीरिक हर प्रकार के लाभ मिलेंगे, हर प्रकार का ज्ञान उसको अपने आप ही प्राप्त हो जाएगा। और जिसको ज्ञान प्राप्त हो गया, समझ लो उसका अंधकार दूर हो गया, यानी कि उसके जीवन में उजाला हो गया, क्योंकि ज्ञान से ही सब कुछ होता है। आपको ज्ञान हो जाएगा तो आप भगवान की प्राप्ति भी बड़ी आसानी से कर पाओगे, आपकी सारी इच्छाएं पूरी होने लगेंगी। तो आप इस मुद्रा का अभ्यास करें और अपने जीवन को बदलें। और फेसबुक पे हमसे डायरेक्ट जुड़ना चाहते हो तो Facebook page को फॉलो करो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा। जय श्री राम भक्तों।